प्यारे प्यारे साथियों, प्यारे प्यारे बच्चों, नमस्कार। Gyansindhu Coaching Classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। संस्कृत साहित्य के मेघदूत, हंसदूत की तरह ही हरिऔध जी ने भी प्रिय प्रवास में वायु को दूत बनाया है, पवन को दूत बनाया है। ठीक है, तो यहां पर राधा जी अपने कृष्ण को संदेशा भेजना चाहती हैं और पवन को दूतिका बनाती हैं। पवन को देखिए बच्चों, आप सभी लोग एक बार शेयर कर दीजिए इस वीडियो को और कमेंट करते रहिए। हम सबकी कमेंट बाद में पढ़ेंगे, थोड़ा सा लंबा टाइम लगेगा इस वीडियो में क्योंकि हम सब कुछ आपको देने वाले हैं, कहीं जाइएगा नहीं। ये सामान्य हिंदी और साहित्य हिंदी दोनों लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि ये 2021 के सिलेबस में रखा हुआ है। ठीक है, पवन दूतिका, पवन दूतिका से ही हमें ये अर्थ निकलकर हमारे समक्ष उपस्थित हो जाता है कि पवन अर्थात दूतिका, यानी जो पोस्टमैन है उसको रूप दिया है पवन। पवन जो है वो पोस्टमैन के रूप में हमारे सामने उपस्थित होता है और उसको पोस्टमैन या डाकिया बनाती है कौन? राधा। संदेशवाहक पवन है। संदेशवाहक पवन है किसका? राधा का। राधा कृष्ण के वियोग में बैठी हुई हैं अपने घर में और उधर से हवा धीरे से आती है और उसको अपना संदेशा, सारी सारी विथाएं, सारी सारे प्रेम की जो विथाएं हैं वो राधिका जी उसी हवा को सुना देती हैं। तो अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध जी ने, ठीक है, अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध जी ने प्रिय प्रवास में ये वर्णन किया है, वहीं से थोड़ा सा खंड आपके सिलेबस में भी डाल दिया गया है। तो चलिए हम इसको पढ़ लेते हैं, बहुत ही अच्छा लगेगा आपको। प्रेम पर आधारित है और प्रेम ही सार है इस संसार में और कुछ नहीं है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। हर एक चीज का प्रेम से ही जुड़ाव होता है। प्रेम जिस दिन नष्ट हो जाएगा तो मैं समझता हूं उस दिन ये संसार नष्ट हो जाएगा। तो बैठी खिन्ना यक दिवस वे गेह में थी अकेली, आके आंसू दृग-युगल में से धरा को भिगोते, आई धीरे इस सदन में पुष्प-सद्गंध को ले, प्रातः वाली सुपवन इसी काल वातायनों से। चलिए देखो, हम गाते नहीं, आज ज़्यादा नहीं गाएंगे, बस आपको पहला गा के सुना दिया कि ऐसे गाया जाएगा। अब देखिए, इसका पहले आप व्याख्या, अर्थ सब कुछ समझिए। इसके पश्चात जो आपके अभ्यास प्रश्नों में इसके पद्यांश मुख्य इंपॉर्टेंट आए हैं वो भी उसके प्रश्नों को भी हल कराऊंगा। इसलिए पूरे वीडियो में कहीं आपको नहीं जाना है, कहीं रुकना नहीं है। दिमाग पूरा हम पर लगाइए, स्क्रीन पर लगाइए, ठीक है। तो बैठी एक एक मीनिंग का अर्थ समझिए, मैं इसको बड़ा कर लेता हूं थोड़ा। एक एक शब्द का अर्थ मैं आपको बताऊंगा, कोई नहीं छूटेगा। बैठी खिन्ना, खिन्ना माने उदास, यक एक, दिवस दिन, वे माने कौन? वे अर्थात राधिका जी, वे माने राधिका जी। वे राधा जी एक दिन उदास बैठी थी, कहां? गेह में थी क्या अकेली। एक दिन राधिका जी अपने आवास में, अपने घर में अकेली उदास बैठी थी। और जब उदास बैठी थी तो किसकी याद में? भगवान श्री कृष्ण की याद में बैठी थी। आके आंसू, दृग युगल, दृग माने नेत्र, युगल माने दोनों, दोनों नेत्रों से आँसू आ करके धरा को भिगोते, अर्थात धरती को, पृथ्वी को गीला कर रहे थे। धरा को भिगोते थे यानी पृथ्वी को गीला कर रहे थे, आँखों से आंसू आँसू चपक टपक रहे थे जब, तो कहाँ गिरेंगे? धरती पे गिरेंगे, तो धरती कैसी हो जाएगी? गीली। तो वही कहते हैं हरिऔध जी कि एक दिन उदास राधा जी अपने घर में बैठी हुई थी और दोनों आँखों से उनके आँसू टपक रहे थे और वे आँसू धरती को गीला कर रहे थे। आई धीरे इस सदन में, सदन माने घर, तो धीरे से इस घर में पुष्प की सदगंध अर्थात पुष्प की खुशबू को लेकर के प्रातः वाली सुपवन यानी मॉर्निंग एयर जो होती है, प्रभातकालीन हवा, वायु, सुपवन माने सुंदर पवन। भैया प्रातः काल में बड़ी मस्त हवा चलती है, मदमस्त कर देती है सबको। तो प्रातः वाली सुपवन, प्रातः वाली जो सुंदर पवन है, इसी काल माने इसी क्षण, वातायनों माने वातायन माने होता है खिड़की। अब वातायन का मैं विच्छेद कर देता हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए। वात धन आयन, आयन, आयन माने घर होता है लगभग, तो वातायन माने घर, किसका? वायु का द्वार, ठीक है, वायु का जो द्वार होता है, कहाँ से? खिड़की, जिसको हम विंडो बोलते हैं। तो वातायन माने खिड़की, झरोखा या विंडो। क्लियर हुआ? चलिए, तो प्रातः वाली सुपवन, सुंदर पवन इसी काल खिड़की से अपनी पुष्प की सुगंध को लेकर के धीरे से इस घर में आ गई। कब आ गई? जब राधा जी उदास बैठी थी और दोनों आँखों से उनके आँसू टपक करके धरती को गीला कर रहे थे। तो उसी क्षण क्या हुआ? हल्की सी हवा का झोंका आया पुष्प की सुगंध के साथ, कहां से? वातायन से, अर्थात झरोखे से। फिर क्या हुआ? अब जब हवा लगी भैया शरीर में तो बड़ा और दुखी हुई राधा जी। संतापों को विपुल बढ़ता देख के दुखिता हो, धीरे बोली सदुख उससे श्रीमती राधिकायों। संतापों को अर्थात जब संताप माने क्या होता? दुख। संतापों मतलब दुखों को बड़ विपुल माने बड़ी तेजी से, जैसे हवा लगी उनके शरीर में रोमांचकता उत्पन्न हुई और उनके कष्ट, उनके दुख और बढ़ने लगे। तो संतापों को विपुल बढ़ता देख, संतापों को, दुखों को बड़ी विशालता के साथ, तेजी के साथ बढ़का बढ़ता हुआ देख करके दुखिता हो, दुखी हो करके धीरे से बोली, स्लोली स्लोली बोली, धीरे से बोली। सदुख माने दुख के साथ, सदुख माने क्या होता है? दुख के साथ। उससे श्रीमती राधिकायों। तो श्रीमती राधिका जी ने जब देखा कि उनके संताप और अधिक बढ़ रहे हैं तो दुखी होकर के सदुख के साथ उनसे बोली, किससे? प्यारी प्रातः वाली पवन से। क्या कहा? प्यारी प्रातः पवन, इतना क्यों मुझे है सताती, क्या तू भी है कलुषित हुई काल की क्रूरता से? है?
प्रातः वाली हे सुंदर पवन, तू इतना मुझे क्यों सता रही है? क्या तू भी मेरी तरह कलुषित हुई है काल की क्रूरता से? क्या तू भी मेरी तरह काल से ग्रसित है, काल की क्रूरता से कलुषित हो गई है? तू मुझे कलुषित माने क्या होता है? दुखी हो जाना, कष्ट हो जाना। वैसे तो कलुष माने होता है क्या? पाप, पाप, कलुष माने पाप या कलुष माने काले धब्बे, ठीक। यहां पर कलुषित हुई मतलब दूषित हुई है। क्या तू भी मेरी तरह दुखी हुई है काल की क्रूरता से, अर्थात समय के फेर से क्या तू भी मेरी तरह दुखी हुई है? पवन से पूछ रही है। अब आदमी प्रेम में जब पागल हो जाता है तो क्या करता है? इधर उधर बातें पागलों की तरह करने ही लगता है, हम्म, है ना। प्रेम ही सुसार इस दुनिया में कुछ नहीं, ठीक है। मेरे प्यारे नव जलद से कंज से नेत्र वाले, जाके आए न मधुबन से और न भेजा संदेशा। मैं रो रो के प्रिय विरह में बावली हो रही हूँ, जाके मेरी सब दुख कथा श्याम को तू सुना दे। अब कहते हैं कि मे-, मेरे प्यारे नव जलद, जलद माने बादल, क्या होता है जलद माने? जलज माने कमल, जलधि माने समुद्र, जलद माने बादल, जल धन दा, जल देने वाला अर्थात बादल। मेरे प्यारे, प्यारे कौन? प्यारे कौन? राधा के प्यारे कौन? कृष्ण। मेरे प्यारे नव जलद, नव जलद माने नए नए मेघों जैसे। कंज माने, कंज क्या होता है? कंज से नेत्र वाले, कंज से नेत्र वाले माने कमल के समान। कमल का, कमल जैसे कैसे होता है? देखो कमल की पंखुड़ी कैसे बनती है, कमल ऐसे पंखुड़ी होती है ना। अब अच्छा यहाँ पे लगा दो तो ये क्या होगा? नेत्र बन गया, ठीक। तो कमल नयन, कमल नयन कौन था? कृष्ण था। तो जलद से कंज से नेत्र वाले। अब जलद कैसा? घनश्याम, नील नील घनश्याम। जो नया नया बादल उठता है ना तो हल्का सा नीला होता है, तो नीली आंखों वाले घनश्याम जलद से, नव जलद से कंज से नेत्र वाले। कंज माने कमल, कमल के समान नेत्रों वाले, जाके आए न मधुबन से। वे मधुबन जब से गए हैं, मथुरा जब से गए हैं, ना तो आए हैं और ना कोई संदेश ही भेजा। भैया उनका ना कोई मैसेज आया है ना कॉल आया है, वो वहीं बैठे हुए हैं मधुबन में। मैं रो रो के प्रिय विरह में, अरे यार मैं उसी कृष्ण के वियोग में, उसी कृष्ण के बिछड़ने के साथ, भैया वियोग श्रृंगार का मोस्ट इंपॉर्टेंट उदाहरण है सारे के सारे, आप पढ़ते रहिए।
मैं अंत में इसकी सारी सारे सारे रस छंद अलंकार सब कुछ बता दूँगा, ठीक है। अंत में इसका काव्यगत सौंदर्य, क्योंकि सब कुछ समान ही है, ठीक है, सारे सब में। तो मैं तो कंज, यहाँ पे उपमा अलंकार है, कंज से नेत्र वाले उपमा अलंकार है, ठीक। तो कहती मैं रो रो के प्रिय विरह से बावली हो रही हूँ, मैं तो पागल हुए जा रही हूँ प्रिय के विरह में, प्रिय के वियोग में, और जाके मेरी सब दुख कथा, ये जो मेरी दुख की कथा है, ये मेरी जो सैड स्टोरी है, तो श्याम को सुना देना। किसको? भगवान श्री कृष्ण को जाकर के सब कुछ उनको पाठ पढ़ा देना, मैंने जो जो कहा है आपसे, ठीक है। तो ज्यों ही मेरा भवन तज तू अल्प आगे बढ़ेगी। अब पवन को रास्ता बता रही है कौन? पवन को रास्ते की सारी चीजें राधा जी बता रही हैं, कहती हैं ज्यों ही मेरा भवन तज, तज माने त्याग कर, जैसे ही तू मेरा ये घर छोड़ करके अल्प, अल्प माने थोड़ा आगे बढ़ेगी, जैसे मेरा घर, घर मेरे घर से थोड़ा सा आगे बढ़ेगी तो शोभा वाली सुखद कितनी मंजु कुंजें मिलेंगी। तो बहुत से शोभा वाली, न जाने कितनी शोभा वाली तुझको आकर्षक कुंजें मिलेंगी, मनोहर कुंज दिखाई देंगी, ठीक है, सुखद मनोहर कुंज दिखाई देंगी। मंजू माने सुंदर, ठीक है, मंजू माने सुंदर, मंजू नाम होता है ना, मंजू माने सुंदर होता। कुंजें मिलेंगी, कुंज माने छोटी सी बगीची को कुंज कहती हैं। तो न जाने कितनी शोभा देने वाली, शोभायमान सुखद सुख देने वाली, न जाने कितनी तुझको बहुत सारी सुंदर सुंदर कुंजें मिलेंगी। प्यारी छाया मृदुल स्वर से मोह लेंगी तुझे वे। अब ये देखो राधा कितनी चतुर हैं, वो ये भी बता रही हैं कि तुझे ये सब चीजें रास्ते में मिलेंगी, परंतु ऐसा न हो कि तू कहीं भटक जाए, इसलिए मैं तुझे सीधा सीधा रास्ता बताती हूँ और चली जा, वहीं भगवान श्री कृष्ण हैं, मेरे प्यारे हैं, उन्हीं से मिलकर के मेरा संदेशा कह देना, ठीक है। तो क्या क्या कहती हैं कि प्यारी छाया, वहाँ पर क्या मिलेगी आपको? प्यारी छाया मिलेगी, मृदुल स्वर से मोह लेगी तुझे वे, तुझे अपने मृदुल मंद मंद स्वर से प्यारी प्यारी छाया। अब मृदुल स्वर कहाँ होता? छाया में पक्षी की मीठी आवाज होती, ठीक है, तो छाया अपनी मीठी आवाज से मोह लेंगी तुझे वे, ठीक है, तुझे मोहेंगी, तो रास्ते में जाएगी तो तुझे छाया मीठे स्वर से मोहेगी, तो भी मेरा दुख लख। अब वो क्या कहती हैं, तो भी तुझको क्या करना है, मेरा दुख देख करके वहाँ जाकर के तुझको विश्राम नहीं लेना है भाई। मानवीकरण भी अलंकार है, क्योंकि यहाँ वायु को मनुष्य के रूप में, एक स्त्री के रूप में चित्रित किया गया, जिसको सारी कथाएँ सुना रही हैं कौन? राधा जी। कहती वहाँ भी तू मिश्रा विश्राम मत करना भाई, मेरो संदेशो कहनो है तुझको।
तो मेरो संदोषो कहनो, थोड़ा आगे सरस रव का धाम सतपुष्प वाला। देखो जब व्याख्या आप इसके मीनिंग्स जान जाओगे, व्याख्या जान जाओगे, बड़ी आसानी से आंसर दे दोगे, ठीक है। तो आप केवल पद्यांशों के आंसर रटने में मस्त मत होइए, क्योंकि कई प्रकार के प्रश्न बनते हैं और आपने रटे रटाए पांच प्रश्न याद कर लीजिए, कर लिए एक पद्यांश के, क्या पता पद्यांश तो वही आया परंतु प्रश्न का प्रारूप चेंज हुआ, प्रश्न दूसरे उसी पद्यांश पर आधारित, क्योंकि एक पद्यांश से सैकड़ों प्रश्न बन जाएंगे, ठीक है। तो कभी भी आप प्रश्न मत रटिए पद्यांश के, सदैव पद्यांश को समझिए, और जब आप पद्यांश समझ जाएंगे, ठीक है, सभी लोग एक बार शेयर कर देना, एक बार लाइक कर देना, और नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि यहाँ मिलती हैं डेली आपको लाइव क्लासेस, इसलिए सब्सक्राइब करना। यहाँ पे सिलेबस में कोई कंफ्यूजन नहीं है, सामान्य हिंदी, साहित्य हिंदी की अलग अलग क्लासेज हैं, कक्षा दस की अलग अलग क्लासेज हैं, सबके अलग अलग प्लेलिस्ट हैं, सबके अलग अलग वीडियोज़ बने हुए हैं पार्ट वाइज, ठीक है, इसलिए सब्सक्राइब कीजिए। मैं और नहीं कहता हूँ किसी कारण के, क्योंकि आपका फायदा है सब्सक्राइब करने में। तो अब वो राधा जी उसको बताती हैं कि थोड़ा आगे सरस रव, रव रव याद कर लो, रव का रव दो दो अक्षरों का शब्द है, परंतु इसके मीनिंग्स बहुत लोग नहीं जानते। रव माने ध्वनि, और वारा इसको उल्टा कर दो तो वर माने वरदान भी हो जाता, वर माने श्रेष्ठ भी हो जाता। तो वर और रव सदैव याद रखना, वर माने श्रेष्ठ, वर माने वरदान, और रव माने ध्वनि, रव माने साउंड, ठीक है। थोड़ा आगे सरस रव का धाम सतपुष्प वाला, अच्छे अच्छे बाहुद्रुम लतावान सौंदर्यशाली। अब आगे तुझे क्या क्या मिलेंगे, थोड़ा सा आगे जब जाएगी तो सरस ध्वनि वाला धाम, सतपुष्पों वाला थोड़ा सा धाम तुझे मिलेगा, जहां पे सतपुष्प होंगे, ठीक है, जहां पे क्या होंगे, सतपुष्प होंगे, वहां तुझको धाम मिलेगा, ठीक। तो कुंजे दिखाई देगी, और थोड़ा सा जब आगे बढ़ेगी तो फिर क्या होगा, तुझको सतपुष्प अर्थात सुंदर पुष्पों वाला, अच्छे फूलों वाला, मधुर ध्वनि वाला क्या मिलेगा तुझको, वृंदावन मिलेगा। अच्छे अच्छे बहुद्रुम लतावान सौंदर्यशाली, जहां पे बहुत बहुत सारी सौंदर्यशाली लताएं हैं, लतावान माने जो लताओं से परिपूर्ण है, लतावान है, शक्तिवान माने शक्ति को धारण करने वाला, लतावान, वान माने धारण करने वाला होता है। जो लतावान है अर्थात लताओं को धारण करने वाला बड़ा सौंदर्यशाली है। प्यारा वृंदा विपिन, वृंदा विपिन माने, विपिन माने वन, वन माने जंगल, तो वृंदावन मिलेगा। मन को मुग्धकारी मिलेगा, तेरे मन को मुग्धकारी माने मोहने वाला, मुग्धकारी माने मोहने वाला मिलेगा। आना जाना इस विपिन से, अरे इस विपिन से, इस विपिन माने जंगल, इस विपिन नाम होता है ना, तो विपिन माने जंगल होता है, वन बिटप। तो आना जाना इस, इस विपिन, इस वृंदावन जंगल से तू आना जाना, परंतु मुहिमाना न होना, मुहिमाना मतलब मुग्ध मत होना, तू मोहित मत हो जाना उसकी तरफ, ठीक है।
जाते जाते अगर पथ में क्लांत कोई दिखावे तो जाके सन्निकट उसकी क्लांतियों को मिटाना, धीरे धीरे परस करके गात उत्ताप खोना, सदगंधों से श्रमित जन को हर्षितों सा बनाना, सदगंधों से श्रमित जन को हर्षितों सा बनाना। राधा जी फिर आगे वायु से कहती हैं, क्या कहती हैं कि जाते जाते अगर तू जब जा रही है मेरा संदेशा लेकर तो प्यारी पवन ये भी बात सुन ले, अगर पथ में, पथ माने रास्ते में, क्लांत माने दुखी, क्लांत माने दुखी, कोई दिखावे, अगर कोई तुझको दिखाएगा, दिखे, दिखेगा, तुझे कोई क्लांत दिखेगा, तुझे कोई दुख, दुखी दिखेगा, तो सन्निकट माने उसके पास जाना, नियर बाई दिस पर्सन, उस पर्सन के पास जाना, उस व्यक्ति के पास जाना, उस व्यक्ति के पास जाना और उसकी क्लांतियों को मिटा देना। मेरे को अंग्रेजी नहीं आती यार, बोलने का बड़ा मन करता है, मतलब आती नहीं है। तो जाके सन्निकट उसकी क्लांतियों को मिटाना और धीरे धीरे परस करके गात उत्ताप खोना, और धीरे धीरे परस माने स्पर्श करके, गात माने उसके शरीर को, उत्ताप माने उसकी जलन को, दुख को, तपन को, जलन को खोना मतलब मिटा देना, समाप्त कर देना। सदगंधों अर्थात सुगंधों से, अपनी सेंट्स थे, अपने परफ्यूम से क्या कर देना, श्रमित जन अर्थात उस मेहनती व्यक्ति को, श्रमित माने मेहनती यानी थके हुए व्यक्ति, ठीक है, थके हुए जन को, उस थके हुए व्यक्ति को हर्षितों सा बनाना यानी प्रसन्न लोगों जैसा बना देना। हर्षित माने प्रसन्न लोगों जैसा बना देना, ठीक है। चलो, हिंदी माँ का वरदान मिला है मुझे, हिंदी पढ़ने और पढ़ाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है, तो आप भी इस सौभाग्य का लाभ उठाएं। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ मिलने वाला है आपको संपूर्ण पाठ्यक्रम जो 70% 2021 में बचा हुआ है, उसे लेकर हम चल रहे हैं, चाहे सामान्य हिंदी हो चाहे साहित्य हिंदी हो। चलिए, लज्जाशीला पथिक महिला जो कहीं दृष्टि आए, अगर लज्जाशीला, अब देखो एक और बात बता रही हैं, हाँ बात बहुत अच्छी बता रही हैं। लज्जाशीला मतलब जो शर्मीली औरत हो, पथिक माने राहगीर, है ना। पहले प्राचीन काल में क्या था, पुराने जमाने में सब पैदल जो हैं, राहगीर पैदल चला करते थे। तब क्या था, एक तो हाथी घोड़े थे, और यही हाथी घोड़े रथ वगैरह थे, और ये साइकिल मोटरसाइकिल इन सबका आविष्कार कहाँ था भैया, द्वापर कलयुग में। तो द्वापर की बात है, द्वापर की बात है। और वहां पर भगवान श्री कृष्ण की प्रेमिका राधा जी श्री कृष्ण के हाथ में संदेशा पवन के हाथ में देकर के भेज रही हैं, पवन से कह रही हैं, पवन से फिर क्या कहती हैं कि अगर लज्जा से, देखो पवन चंचल होती, वायु चंचल होती है, और जब वायु चंचल होती तो किसी के वस्त्र उड़ाती है, किसी के बाल उड़ाती है, किसी को कुछ उड़ाती है, किसी के पसीने को सुखाती तो सब काम करती है वायु। तो लज्जाशीला पथिक महिला, पथिक माने राहगीर, महिला माने औरत या स्त्री, जो कहीं दृष्टि आए, दृष्टि आए मतलब नजर आए, तुझको कहीं लज्जाशीला अर्थात शर्मीली औरत नजर आए, होने देना विकृत वसना तो न, इतना पढ़िए, तो न तू सुंदरी को, तो तू उस सुंदरी को विकृत वसना होने न देना। ठीक है कि अगर तुझे कोई शर्मीली राहगीर औरत नजर आए तो उसे विकृत वसना, और विकृत वसना का मतलब है वस्त्र मत हटाना, उसके वस्त्रों का विकृत हो जाना अर्थात इधर से उधर हो जाना। ठीक है, कृत माने किया हुआ, जैसे वस्त्र सजाए हुए हैं उनको विकृत कर देना, अनसजे हुए मत करना, उलझा मत देना। तो न तू सुंदरी, तो उस सुंदरी औरत के तू वस्त्रों को मत उड़ा देना, क्योंकि वो लज्जाशीला है, घूंघट काढ़ के आ रही होगी। जो थोड़ी भी श्रमित हो वो हो गोदले श्रांतिक होना, अगर वो तुझे थोड़ी सी श्रमित यानी थकी हुई दिखाई दे तो उसको तू अपनी गोद में ले लेना। और श्रांति मीन्स होता है थकान, ठीक है, श्रांति माने थकान, तो उसकी तू श्रांति को खोना यानी समाप्त कर देना। तो उसको अपनी गोद में लेकर के, गोद लेने का मतलब यही है कि अपने, तू अपने स्वयं को उसके शरीर में लगा देना, यानी हवा अपने, तू हवा है ना, तो तू अपने शरीर को उसके शरीर में लगा देना। तो क्या होगा, होठों की ओर कमल मुख की म्लानताएं मिटाना, तो उसके ओष्ठों की और उसके जो कमल रूपी मुख, इसमें रूपक अलंकार आ गया है, कमल रूपी उसका मुख जो होगा तो उसकी तू क्या करना, तू मलिनताएं उसकी समाप्त कर देना, मिटा देना। फिर आगे क्या कहती कि कोई क्लांता कृषक ललना, कोई क्लांता कृषक ललना खेत में जो दिखावे, कोई क्लांता माने दुखी, कष्टों से दुखी, थकी हुई, कृषक ललना, ललना माने होता स्त्री, याद रखना, ललना माने पुत्री मत कह देना, ललना मीन्स स्त्री होता है, महिला। ये यूपीटीईटी में भी सवाल पूछा जा चुका है, ललना माने स्त्री होता है, ठीक है। अगर कृषक की कोई पत्नी स्त्री खेत में दिखाई देगी तुझे थकी हुई, तो धीरे धीरे परस, परस माने स्पर्श, उसकी क्लांतियों को मिटाना, उसके दुखों को समाप्त कर देना, उसके कष्टों को मिटा देना। जाता कोई जलद, जलद माने बादल का टुकड़ा, यदि हो व्योम, व्योम माने आकाश में, तो उसे ला करके, अगर तुझे बादल का कोई टुकड़ा जाता हुआ आकाश में दिखाई देगा तो उसको तू ले आना, और कहाँ कर देना, उड़ा करके सूर्य के मुख पे कर देना, तो छाया हो जाएगी, है ना, वही तो होता। तो छाया द्वारा सुखित करना तप्त भूतांगना को, तप्त भूतांगना को, अर्थात भूतांगना माने क्या होती है, रमणी, थकी हुई स्त्री, श्रमित जनों के लिए तप्त भूतांगना उसी का नाम दिया गया है।
तो तो उस तप्त भूतांगना को, और भूतांगना माने युवती होती है, ठीक है, तप्त भूतांगना को, उस जलन में परेशान युवती को क्या करना, तू सुखी कर देना उसी बादल को ला करके, उस बादल के टुकड़े के द्वारा, ठीक है। अब फिर क्या है, अब आगे फिर बताती हैं राधा जी पवन से कहती हैं कि जाते जाते पहुंच मथुरा धाम, जाते जाते पहुंच मथुरा धाम में उत्सुका हो, और नारी शोभा न्यारी शोभा वर नगर की देखना मुग्ध होना। अगर वो कहती हैं कि जाते जाते तो फिर क्या होगा, तू जब जाएगी ना, कहाँ जाएगी, मथुरा धाम में उत्सुका हो। जब तू मथुरा नगरी में पहुंचेगी तो उत्सुका हो मतलब एक्साइटमेंट, उत्सुक माने एक्साइटमेंट हो करके, उत्सुका हो न्यारी शोभा वर नगर की, वर माने अभी क्या बताया हमने, श्रेष्ठ, उस श्रेष्ठ सुंदर नगर की न्यारी शोभा, न्यारी माने अलग ही जिसकी शोभा हो, नगर की देखना मुग्ध होना, तो तू जाना और वो जो भव्य नगरी मथुरा बनी है, श्रेष्ठ नगरी मथुरा बनी है, तो तू उसको देख लेना और मुग्ध होना, यानी तू मुग्ध हो जाएगी उसमें ललचा करके, उसमें मोहित हो जाएगी उस नगरी के पास। तू होवेगी चकित, तू वहां पे चकित हो जाएगी। लख माने देख करके मेरु से मंदिरों को, मेरु माने एक सुमेरु पर्वत होता है, कहा जाता है कि सुमेरु पर्वत में स्वर्ण, सुमेरु पर्वत स्वर्ण का पर्वत था, तो लख मेरु के से मंदिरों को, आभा वाले कलश जिनके दूसरे अर्क से हैं। वाह वाह, क्या वर्णन किया है हरिऔध जी ने, प्रणाम है भाई हरिऔध जी को। हरिऔध जी ने बहुत ही सुंदर वर्णन यहाँ पे कर दिया। क्या कहा कि तू होवेगी, अब राधा के मुख से कहलवाया हरिऔध जी ने। अब ये शब्द किसके हैं, हरिऔध जी के, ठीक है, अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध जी के शब्द हैं। प्रिय प्रवास उनकी खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है जो आपकी हिंदी में पढ़ा पढ़ाया जाता है, ठीक है। तो कहती तू होवेगी चकत चकित लख के मेरु से मंदिर, वहां के जो सुमेरु पर्वत के समान मंदिर बड़े बड़े बने हैं उसको देख करके तू चकित हो जाएगी। आभा वाले, आभा वाले मतलब कांति वाले, चमक वाले कलश, जो मंदिरों के ऊपर कलश रखे हुए हैं वो कैसे हैं, कांति वाले, जिनके दूसरे, जिन मंदिरों के जिनके कलश आभा वाले, जिन मंदिरों के जो कलश हैं आभा वाले कांति वाले, वो दूसरे अर्क, अर्क मरीचि, मरीचिमाली भगवान सूर्य का नाम है, तो दूसरे अर्क के समान अर्थात दूसरे सूर्य के समान से जो हैं, ठीक है, उनको देख करके देख तू चकित हो जाएगी। और देखे पूजा समय मथुरा मंदिरों मध्य जाना, ठीक है, देखे पूजा समय मथुरा मंदिरों मध्य जाना, नाना वाद्यों मधुर स्वर की मुग्धता को बढ़ाना। तो कहती है कि तू अरी बावली पवन देखे, देख तो पूजा के समय में मथुरा के मंदिरों के मध्य में चले जाना। क्या कहते हैं? तू मथुरा के मंदिरों के मध्य में उस समय चले जाना जब पूजा हो रही हो। समझ में आया? और नाना वाद्यों मधुर स्वर की मुग्धता को बढ़ाना। तो उस समय तू मंदिरों में जो नाना वाद्यों अर्थात नाना प्रकार के वाद्य यंत्र बज रहे होंगे, तो जब वो वाद्य यंत्र बजे, देखो जब कोई वाद्य यंत्र बजाओ तो जब वायु चलती है तो उसको उड़ा करके बहुत दूर तक ले जाती। तो वो बात यहाँ बता रही राधा जी, कहती हैं कि नाना वाद्यों, विभिन्न प्रकार के वाद्य यंत्र जब बज रहे होंगे तो मधुर स्वर की मुग्धता को बढ़ाना, तो जो मधुर स्वर उनसे निकल रहा हो तो उसकी मुग्धता, उसके माधुर्य को तू बढ़ा देना। क्यों, क्यों माने अथवा, क्यों माने क्या होता? अथवा, हमने बताया था और, और मतलब या, या माने अथवा, क्यों माने अथवा। तो क्यों लेके रुचिर तरु के शब्दकारी फलों को, अथवा तू रुचिर माने सुंदर, लेके तरु के, तरु माने पेड़ के शब्दकारी फलों को, अथवा तू क्या करना कि सुंदर वृक्षों के शब्द करने वाले फलों को ले लेना, अर्थात सूखे फल, ठीक है, सूखे फलों को ले लेना, या फिर किसी वृक्ष के बजने वाले फलों को ले लेना और धीरे धीरे मधुर रव से मुग्ध हो हो बजाना। और फिर क्या करना, धीरे धीरे मधुर रव माने मधुर ध्वनि से मुग्ध होकर के तू ही बजा देना, क्योंकि जब हवा चलती है और जिन आ, सूखे फलों में बीज सूख गए होते हैं वो बजने लगते हैं ना, ठीक है। तो वही बात यहाँ पे राधा जी बता रही हैं कि तू क्या करना, जब मंदिर, एक बार फिर से समझाते हैं, दे, देख तू पूजा के समय मंदिरों के मध्य में चले जाना, और जब मंदिरों के मध्य में तू जाएगी तो नाना प्रकार के वहां वाद्य यंत्र बज रहे होंगे, और जब वाद्य यंत्र बज रहे होंगे तो उस अपनी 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 वायु की प्रवीणता से, अपनी बहाव से उन सबको मुग्धकारी कर देना, मुग्ध बना देना। अथवा तू सुंदर तरु के शब्द करने वाले पुष्पों को, फूलों को ले लेना, फलों को लेना, हाँ फलों को ले लेना, और धीरे धीरे मधुर ध्वनि से मुग्ध हो हो करके बजा देना। फिर क्या कहती हैं, तू देखेगी जलद तन को जा वहीं तद्गता हो, होंगे लोने नयन उनके ज्योति उत्कीर्णकारी। मुद्रा होगी वरवदन की मूर्ति सी सौम्यता की, सीधे सादे वचन उनके सिक्त होंगे सुधा से, सीधे साधे वचन उनके सिक्त होंगे सुधा से। तू देखेगी जलद तन को। जलद माने बादल, और बादल कैसा होता है? श्यामला होता है। तो श्यामला काला बादल होता है, वो काले भगवान कन्हैया थे। तो तू देखेगी जलद तन को, जलद रूपी तन, अर्थात यहाँ रूपक अलंकार है। जलद रूपी तन जहां डैश लगा हो वहां रूपक अलंकार होता है। समझे, समझ गए आप? तो तू देखेगी जलद तन को जा वहीं तदगता हो, तदगता। फिर वो क्या बताती है कि तू वहां पर के, तत् माने वहीं पर, गता माने पहुंच करके, ठीक है। तू जब वहां पहुंचेगी, तदगता माने वहां पहुंच करके, तत् माने मैंने बताया ना, तदगता को ऐसे विच्छेद करो, तत् धन गता, गता माने चली गई, वहां पहुंच गई, तत् माने वहां, वहीं पर। तो उस स्थान पर जब तू जाएगी तो वहां जाकर के तू जलद तन अर्थात श्याम, बादलों जैसे श्याम शरीर वाले भगवान श्री कृष्ण को देखेगी। होंगे लोने नयन, होंगे लोने नयन, तो उनके नेत्र अत्यंत लोने माने सुंदर लावण्यमयी नेत्र, ठीक है। नयन उनके ज्योति उत्कीर्णकारी, ज्योति उत्कीर्ण, ज्योति माने प्रकाश, उत्कीर्णकारी माने विकीर्ण करने वाले। तो उनके सुंदर नयन ज्योति उत्कन उत्पन्न करने वाले, प्रकाश विकीर्ण करने वाले, प्रकाश बिखेरने वाले होंगे। ज्योति उत्कीर्णकारी, उत्कीर्णकारी मतलब उत्कीर्ण, उत्कीर्ण, उत्कीर्ण माने बिखेरना, ठीक है, विकिरण जिसको बोलते हो, इधर उधर फैलाने वाले। तो कहते हैं कि उनके सुंदर नयन बड़े ही उत्कीर्णकारी होंगे। उत्कीर्णकारी माने ज्योति को बिखार, बिखेरने वाले, प्रकाश को बिखेरने वाले। मुद्रा होगी वरवदन की मूर्ति सी सौम्यता की, मुद्रा होगी वरवदन, वरवदन माने श्रेष्ठ शरीर, मुद्रा मतलब भाव मुद्रा। उनकी भाव मुद्रा कैसी? उनकी मुख मुद्रा और शरीर की मुद्रा आकर्षक होगी, सौम्य होगी, मूर्ति सी सौम्यता की, ठीक। मुद्रा उनकी भाव मुद्रा, वरवदन उनके शरीर की, सुंदर शरीर की, श्रेष्ठ शरीर की भाव मुद्रा बिल्कुल मूर्ति की सौम्यता के समान होगी, बिल्कुल मूर्तिवंत होंगे वो। सीधे साधे वचन उनके सिक्त होंगे सुधा से। सुधा माने अमृत, अमृत जानते हो ना, जिससे कोई मरता नहीं पीने के बाद। तो सीधे सादे वचन उनके उनके सीधे और साधारण वचन। सिक्त माने सींचे गए, सिंचित, सिक्त मीन्स सिंचित होंगे सुधा से, तो अमृत से सने हुए वचन उनके सीधे सादे सरल वचन होंगे। ठीक है, तो तू समझ जाना। भगवान श्री कृष्ण की पहचान बता रही है कि तू पहचानेगी कैसे भगवान श्री कृष्ण को। ठीक है, वो बता रही है तू पहचानेगी कैसे भगवान श्री कृष्ण को। चलिए, हाँ, नीले फूले कमल दल सी गात की श्यामता है। नीले फूले, नीले फूले मतलब उनके शरीर की जो श्यामता है, तो नीले फूले अर्थात नील कमल के दल सी। ये भी यहां पर भी उपमा और रूपक अलंकार है। सी लग गया ना तो रूपक अलंकार, उपमा अलंकार है। तो उनके नील कमल के समान उनके गात मीन्स शरीर की श्यामता होगी। शरीर की श्यामता अर्थात शरीर का उनका सांवलापन नील कमल के समान, नील कमल के दल अर्थात पत्ते के समान, दल माने पत्ता होता है। पीला प्यारा वसन कटि में पहनते हैं फबीला, और पीला सा प्यारा सा वसन माने वस्त्र, कटि माने कमर में, कटि माने कमर में, तो पीला प्यारा वसन कटि में, पीला सा प्यारा सा वसन माने वस्त्र। देखो वसन, पट, वस्त्र, कपड़ा, ये सब एक ही चीज है, ठीक है। तो पीला और प्यारा सा वस्त्र उन कमर में पहनते हैं, पहनते माने पहनते हैं, फबीला माने सुंदर, शोभायमान। छूटी काली अलक मुख की कांति को है बढ़ाती, और उनके जो मुख की कांति है उन, तो ये जो अलक, अलक माने लटें होती, ठीक है। छूटी काली अलक, काली अलक मतलब काली लट, जो अलक माने बालों की लट, ठीक है, अलक माने बाल होते हैं, तो अलक माने बाल होते हैं ना, तो क्या कहते हैं, बालों की लट। मुख की कांति को है बढ़ाती, तो छूटी हुई बालों की जो लट लटक रही है उनके मुख पर, वो बड़ी ही कांति को, उनकी चमक को और बढ़ाती, सुंदरता को और बढ़ाती है, सौ गुना करती है। और सदवस्त्रों में नवल तन की फूटती सी प्रभा है। ऐसे सदवस्त्रों में, सदवस्त्रों में मतलब साधारण वस्त्रों में, सुंदर वस्त्रों में, सत माने सुंदर, सुंदर सत माने सही, सच्चे, अच्छे वस्त्रों में, सद माने अच्छे भी होता ना, तो अच्छे वस्त्रों में नवल तन की, नवीन तन की फूटती सी प्रभा है। ऐसा लगता है नवीन तन है उनका, उनका शरीर नया है, नया ना मतलब युवा अवस्था, जिनमें कांति बिल्कुल प्रस्फुटित हो रही है, ठीक है। तो ऐसी जान पड़ती है कि प्रभा, सदवस्त्रों में नवल तन की फूटती सी प्रभा है, वो श्रेष्ठ वस्त्र धारण किए हुए भगवान श्री कृष्ण की कांति बड़ी ही क्या है, प्रस्फुटित हो रही है। हम्म, फिर क्या है, सांचे ढाला सकल वपु है दिव्य सौंदर्यशाली, सतपुष्पों से सुरभ उसकी प्राण संपोषिका है। दोनों कंधे वृषभ वर से हैं बड़े ही सजीले, लंबी बाहें कलभ करसी शक्ति की पेटिका हैं, शक्ति की पेटिका हैं। सांचे ढाला अर्थात जैसे सांचों में ढाला गया हो। सांचे माने जानते हो, सांचे में ढाला गया हो। सकल वपु संपूर्ण शरीर, सकल माने आल, वपु माने बॉडी, आल बॉडी उनकी कहाँ ढाली गई है? एक खांचे में, एक सांचे में ढाली गई है। दिव्य सौंदर्यशाली, उनका संपूर्ण शरीर दिव्य और सौंदर्यशाली है, ऐसा प्रतीत होता है जैसे सांचे में ढाला गया हो। सतपुष्पों सी सुरभि उसकी प्राण संपोषिका है, और उस शरीर की जो प्राण संपोषिका है वो सतपुष्पों की सुगंध है। सुरभि माने सुगंध, सुंदर पुष्पों की सुगंध उस शरीर की, उस तन की प्राण संपोषिका है, अर्थात उस शरीर की चमक को बढ़ाने वाली है, उस शरीर की सुंदर का सुंदरता को सौ गुना करने वाली है। और दोनों कंधे वृषभ वर से, उबे तो नहीं आप लोग, उबिएगा मत, ये काव्य है, आनंद आएगा इसमें। दोनों कंधे वृषभ वर से हैं बड़े ही सजीले, और उस उनके तो दोनों कंधे हैं बिल्कुल कैसे हैं, वृषभ वर, वृषभ वर, वृषभ माने बैल, वर माने कंधे। श्रेष्ठ बैलों के जिस प्रकार के कंधे होते हैं, नंदी के कंधे जैसे सुंदर होते हैं, वैसे ही बड़े ही सुंदर पुष्ट कंधों वाले हैं भगवान श्री कृष्ण। लंबी बाहें हैं उनकी, उनकी भुजाएं कैसी हैं, लंबी हैं, कैसी कलभ। अब कलभ का मीनिंग याद कर लो, फिर मुझसे मत कहना कि बताया नहीं सर। तो कलभ माने होता है, करभ माने छोटा हाथी का बच्चा, ओके, हाथी का छोटा सा बच्चा उसको कलभ कहते हैं, जैसे गाय के बच्चे को बछड़ा कहते हैं, ठीक है। तो कलभ करसी शक्ति की पेटिका है, जो उनकी लंबी बाहें हैं वो हाथी के सूंड के समान है, छोटे से हाथी के सूंड के समान है, ठीक है, हाथी की सूंड के समान है। और शक्ति की पेटिका हैं, वो बिल्कुल शक्ति के पेटिका माने भंडार, वो शक्ति की अपार भंडार हैं। राजाओं सा सिर पर लसा दिव्य पीड़ होगा। आह, कैसे पहचानोगी हे राधा, कहती हैं हे पवन तू कैसे पहचानेगी, राजाओं सा सिर पर लसा दिव्य आपीण होगा, शोभा होगी उभय श्रुति में स्वर्ण के कुंडलों की, नाना रत्ना कलित भुज में मंजू के यूर होंगे, मोती माला लसित उनका कंबुसा कंठ होगा।
कंबु सा कंठ होगा, शंख सा कंठ होगा। कंबु माने शंख। राजाओं सा सिर पर, जैसे राजा, राजा के का सिर होता, राजा का सिर क्या मुकुट रखा होता राजा के सिर पे, तो राजाओं की सिर की तरह लसा माने सुशोभित हो रहा होगा। दिव्य आपीड़ माने, आपीड़ मीन्स मुकुट, दिव्य मुकुट उनके आ, मस्तक पे, उनके सिर पर लसा होगा, सुशोभित हो रहा होगा, शोभा होगी उभय श्रुति में स्वर्ण के कुंडल। अब श्रुति क्या होता है? श्रुति मीन्स वेद भी होता है और श्रुति मीन्स कान भी होता है। श्रुत माने सुनना और श्रुति माने कान। तो उभय, उभय माने दोनों, उभय माने दोनों, तो उभय श्रुति का अर्थ हो गया दोनों कानों में, दोनों कर्णों में स्वर्ण के कुंडलों की, और शोभा होगी उसमें सोने के कुंडल सुशोभित हो रहे होंगे उनके दोनों कर्णों में। कैसे पहचानेगी तू? राजाओं सा दिव्य मुकुट उनके सिर पे विराजमान होगा और दोनों कर्णों में स्वर्ण आभूषण होंगे, स्वर्ण कुंडल होंगे। ओके, और नाना रत्ना कलित भुज में मंजू के केयूर होंगे। भुज माने बाहें, आर्म्स, भुजाएँ। तो नाना माने विभिन्न प्रकार से, ठीक है, विभिन्न प्रकार की ज्वेलरी होंगी, मेनी टाइप्स ऑफ ज्वेलरीज। आहा, क्या अंग्रेजी भैया, मजा आ गया अंग्रेजी में। अच्छा, अंग्रेजी बोलते थोड़ा अच्छी लगती, समझ में नहीं आती है, है ना। भाषा, निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मूल, और बिन निज भाषा ज्ञान से मिटे नहीं को शूल। भारतेंदु जी बहुत पहले कहे गए थे। इसलिए मातृभाषा, मेरी मम्मी की भाषा, मेरी अपनी भाषा, इसको प्रेम दो, इसको आगे बढ़ाओ, इसको विस्तृत करो। और विस्तृत कैसे करोगे? शेयर करके करो। तो नाना रत्ना कलित, विभिन्न प्रकार से रत्ना कलित माने रत्नों से सुसज्जित, कलित माने सुसज्जित, ठीक है, युक्त। भुज में, भुजाओं में मंजु माने सुंदर, केयूर माने बाजूबंद। बाजूबंद कहाँ पहने जाते थे? जैसे ये आपका हाथ है, ये मान लो हाथ है, तो यहाँ पे बाजूबंद पहने जाते हैं, ठीक है, ये बाजूबंद हैं, ये हाथ हैं और ये बाजूबंद हैं, ओके, तो यहाँ पे बाजूबंद होते हैं। तो नाना विभिन्न प्रकार के रत्नों से युक्त भुजाओं में सुंदर, मंजू माने सुंदर, केयूर माने बाजूबंद पहने होंगे, और मोती माला लसित उनका कम्बुसा कंठ होगा। और मोतियों की माला से लसित माने सुशोभित, मोती माला लसित, मोतियों की माला से सुशोभित उनका कंबु, कंबु माने शंख सा कंठ उनका होगा। ठीक, समझ गए? हम्म। पवन को समझा रही हैं, पवन समझ गई, तुम क्यों नहीं समझ पा रहे हो?
समझ गए ना? सब अच्छे से समझ रहे हैं, मुझे उम्मीद है। तेरे में है ना यह गुण जो तू व्यथाएं सुनाए। अब वायु कहाँ बोल सकती है, तो कहती है तुझ में तो ऐसा गुण ही नहीं है कि तू व्यथाएं अपनी सुना सके, हैं तेरे में वॉइस नहीं है, आवाज नहीं है, सरसर की है तो सरसर सरसर करेगी तो कौन सुनेगा। तो अब राधा जी उसको एक, एक टाइप से उसको मिस्त्री बना रही हैं, उसको सिखा रही हैं कि तू कैसे उनको भगवान श्री कृष्ण को जनाएगी कि मैं आई हूं और राधा का संदेश लेके आई हूं। तो कहती तेरे में है ना यह गुण जो तू व्यथाएं सुनाए, हे पवन तुझ में तो ये गुण नहीं है कि तू अपनी व्यथाओं को सुना सके, क्योंकि तू बोल नहीं पाती, तू घ्राण और मुखहीन है। हम्म व्यापारों को प्रखर मति और युक्तियों से चलाना, परंतु तू क्रिया व्यापारों को, व्यापार माने अपने क्रियाकलापों को, ठीक है, तू अपने व्यापार माने क्रियाकलापों को प्रखर मति मतलब प्रखर बुद्धि से, अपनी प्रखर बुद्धि से और युक्तियों से, युक्तियों माने जुगाड़ से चला देना, अपने व्यापारों को, अपने कार्य क्रियाकलापों को तू प्रखर बुद्धि, अपनी मजबूत बुद्धि से और जुगाड़ से, युक्तियों से चलाना। और बैठे जो हो निज सदन में, अगर वो अपने घर में, अब राधा जी बता रही कि तू कैसे जनाएगी कि मैं आई हूं और राधा का संदेशा लेके आई हूं, कहती हैं अगर वो बैठे हों निज सदन में, अपने घर में बैठे हों, ठीक है, अपने घर में अगर बैठे हों कोरोना के डर से स्टे होम स्टे सेफ, तो उससे क्या कहना, बैठे जो हों निज सदन में मेघ सी कांति वाले, अगर बादलों सी कांति वाले, बादलों की शोभा वाले, बादलों के समान श्याम वर्ण वाले भगवान श्री कृष्ण अगर अपने घर में बैठे हों तो चित्रों को इस भवन के ध्यान से देख जाना। तो तू उस भवन में, जैसे उस रूम में बैठे हैं भगवान श्री कृष्ण, उस कक्ष के जितने भी चित्र सीनरीज लगी हुई हैं तू उनको देखना, ठीक है। फिर बताती हैं, और जो चित्रों में विरह विधुरा का मिले चित्र कोई, तो जा निकट उसको भाव से यूं हिलाना। अगर तुझको चित्रों में विरह विधुरा, विरह से विधुर, अब विरह से विधुर, विरह से व्यथित नायिका, उसको विरह विधुरा कहते हैं। अगर उन चित्रों में कोई विरह से व्यथित नायिका का मिले चित्र कोई, तुझको अगर वो चित्र मिल जाए तो जाके निकट, तो निकट में तू पास में चले जाना, उसको भाव से यूं हिलाना और अपनी हवा से ऐसे हिलाना उसको भावों से कि प्यारे होके चकित जिससे चित्र की ओर देखें, जिससे कि प्यारे चकित होकर के उस चित्र को और देखने लगें। और जब और देखेंगे तो आशा है यूं, तो मुझे आशा है कि यूं माने इस प्रकार, सूरत माने याद, सूरत मीन्स याद, स्मृति, स्मरण, उनको याद हो जाएगी, मेरी याद आ जाएगी, उनको हो सकेगी हमारी, तो मुझे आशा है कि इस प्रकार उनको मेरी याद आ जाएगी जब वो किसी चित्र को देखेंगे तो बार-बार हिलाएगी।
फिर क्या कहती राधा जी? और जो कोई भी इस सदन में चित्र उद्यान का हो, अगर इस सदन में, इस घर में कोई उद्यान का या बगीचे का चित्र हो, पुष्प वाटिका का चित्र हो, और हो प्राणी विपुल उसमें घूमते बावले से, और अगर उस चित्र में कोई प्राणी विपुल माने बड़ी बड़ी संख्या में, भारी संख्या में घूम रहे हो बावले से, बिल्कुल पागलों की तरह घूम रहे हो प्राणी उसमें, तो जाके सन्निकट उसके और हिला के उसे भी, तो उसके पास भी चले जाना और उस चित्र को भी हिला देना। देवात्मा भगवान श्री कृष्ण, देवात्मा माने देवता की आत्मा भगवान श्री कृष्ण को सुरति ब्रज के व्याकुलों की कराना। तो इस प्रकार तू कैसे करा देना, इसमें तू इस प्रकार ब्रज के व्याकुल लोगों की स्मृति करा देना, याद करा देना भगवान श्री कृष्ण को, क्योंकि ढेर सारे विपुल होंगे, विपुल माने तमाम लोग जब आप पागलों की तरह घूमते होंगे तो उनको याद आ जाएगी कि अब ब्रज में मेरे लिए सब तड़प रहे हैं, ठीक है। फिर कहते हैं कोई प्यारा सुमन, कोई प्यारा कुसुम कुम्हला गेह में जो पड़ा हो, तो प्यारे के चरण पर डा डाल देना उसी को। अगर कोई प्यारा सा कुसुम, कुसुम माने पुष्प, कुम्हला मुरझाया हुआ, गेह माने घर में पड़ा हो, गेह मीन्स घर, ग्रह गेह, ग्रह गेह, गृह का तद्भव गेह। तो अगर कोई प्यारा सा पुष्प कुम्हलाया हुआ, मुरझाया हुआ घर में पड़ा हो, तो प्यारे के चरण पर ला डाल देना उसी को, उसी को ला करके डाल देना। यों देना ए पवन बतला फूल की सी एक बाला, यों देना ए पवन बतला फूल सी एक बाला, मलाना हो हो कमल पग को चूमना चाहती है कि मलिन हो करके, मलन हो के, मलिन हो करके, मुरझाई हुई हो करके तुम्हारे कमल पग को अर्थात चरण कमलों को चूमना चाहती है, स्पर्श करना चाहती है। यानी इस प्रकार कहती है कि अगर कोई मुरझाया हुआ पुष्प उस घर में पड़ा हो तो उसे तू उठा करके उनके चरणों पर हवा से डाल देना, तो ऐसे ऐ पवन तू मुझे, मेरी तरफ से ये बता देगी उनको कि कोई एक बाला है, कोई एक बावला, बावली बाला है जो मुरझाई हुई है इसी, इसी पुष्प की तरह और तेरे कमल चरणों को, चरण कमलों को चूमना चाह रही है इसी पुष्प की तरह, जो प्यारे मंजू उपवन या वाटिका में खड़े हों। फिर आगे कहती हैं राधा जी, फिर आगे तू क्या करेगी? जो प्यारे मंजू उपवन या वाटिका में खड़े हों, अगर भगवान श्री कृष्ण प्यारे मंजू माने सुंदर, उपवन माने बगीचा, वाटिका माने बावड़ी, छोटी सी बावड़ी या वाटिका या बगीचा में खड़े हों, तो क्या करना, छिद्रों में जा कुणित करना वेणुसा कीचकों को। तो वहां पर थोड़े से बांस भी लगे होंगे। कीचक मीन्स बांस होता है, ओके, कीचक मीन्स क्या होता है, बांस होता है। तो वो कहती हैं कि छिद्रों में जा कुणित करना, कुणित माने एक ध्वनि बजाना, कुणित माने बजाना, ध्वनि करना। तो जो प्यारे मंजू उपवन वाटिका में खड़े हों तो छिद्रों में जा कुणित करना वेणुसा कीचकों को। तो तू वेणु, वेणु माने बांसुरी, बांसुरी के समान बांसों को, बांसों को तू कुणित करना, ध्वनित करना। यो होवेगी, अब जब तू ऐसा काम करेगी तो यो होवेगी सूरत, सूरत माने याद, उनको सर्व गोपांगना की, तो उनको याद हो जाएगी कि जब जब वो बांसुरी बजाते थे तो यमुना तट पर सारी गोपियां, सारी ग्वालाएं, सारी बालाएं वहां पर इकट्ठा हो जाती थीं। यूं होवेगी सुरति उनको सर्व गोपांगना की, इस प्रकार उनको समस्त गोपियों की याद हो जाएगी। और जो है वंशी श्रवण रुचि से दीर्घ उत्कंठ होती, जो गोपिकाएं वंशी के श्रवण रुचि से, वंशी के बजने से, वंशी के मात्र श्रवण की ध्वनि से सुन, सुनने मात्र से ही दीर्घ बहुत बड़ी कायदे से उत्कंठित होने लगती थी, बहुत ज्यादा उत्कंठित होती थी। तो तू उसे बता, उन्हें बता देना कि तू तेरी बांसुरी से इस प्रकार उनको मतलब बताएगी तो उनको याद हो जाएगी, वे समझ जाएंगे कि इसी प्रकार सारी गोपियां जब मैं बांसुरी बजाता था तो उत्कंठित होकर के सुनकर के सब मेरे पास आ जाती थीं और ला के फूले कमल दल को श्याम के सामने ही, ला के फूले कमल दल को, फूले कमल दल को अर्थात फूले कमल पुष्प को ला करके, कमल के पत्ते को ला करके श्याम के सामने ही थोड़ा थोड़ा विपुल जल में व्यग्र हो हो डुबाना। तू कहीं से कमल के दल को उड़ा लाना, ठीक है। वो कहती है तू कहीं से कमल के पुष्प को, दल को उड़ा करके ले आना श्री कृष्ण के सामने और व्यग्र होकर के बार बार उसको जल में डुबोना। व्यग्र माने दुखी, व्यग्र माने परेशान होना, दुखी होना, दुखी होकर उसको बार बार डुबोना विपुल जल में, बड़े से तमाम जल में। यों देना ए भगिनी, भगिनी यहां बहन बताया किसको, वायु को। यहां पर राधिका जी ने वायु को बहन कहा। यो बता देना, यो देना ए भगिनी जतला, जतला माने जता देना या बता देना, एक अंभोज नेत्रा। वाह मजा देखिए यहां पे वर्णन देखिए भाई हरिऔध जी का कि अब देखो प्रतीक माध्यम से समझाना चाहती हैं राधा किसको, पवन को। और ये समझा कौन है भाई हरिऔध जी। हरिऔध जी अपने जो है कवि हैं, हरिऔध जी लिख रहे हैं पवन दूतिका में राधा को निमित्त मात्र बना करके कहते हैं कि यो देना ए भगिनी जतला। राधा कहती हैं कि हे पवन, ए बहन, तो इस प्रकार एक अंभोज नेत्रा, जब तू उस पत्ते को लाएगी कमल के, कमल का पत्ता कैसा होता, ऐसा, और नेत्र कैसे होते हैं ऐसे, ओके।
तो नेत्र और कमल के एक दल एक समान होता है। तो कहती हैं कि जब तू उस कमल के दल को बार बार पानी में डुबोएगी बड़े, बड़ी सी जलराशि में, तो फिर क्या ऐसे ऐसे तू बता देगी, उनको ऐसे समझा देगी कि एक अंभोज नेत्रा। अब अंभोज क्या होता? कमल नेत्रों वाली आंखों को ही विरह विधुरा वारि में बोरती है। तो आंखों को ही विरह विधुरा अर्थात वियोग से व्याकुल बाला वारि में जल में बोरती है, डुबोती है। ऐसे ही नेत्रों जैसे वो कमल का दल बार बार पानी में डूब रहा है, ऐसे ही उसके उस विरह से बावली राधा का भी जल में नेत्र डूबे हुए रहते हैं। और धीरे लाना वहन करके नीप का पुष्प कोई। फिर कहती धीरे से लाना तू, वहन करके यानी ढो करके तू ले आना नीप का पुष्प कोई। अब नीप किसे कहते हैं? नीप माने कदम्ब। कदम्ब का फूल कोई तू धीरे से उड़ा करके वहन करके ले आना और प्यारे के चपल दृग के सामने डाल देना, और उस प्यारे के चंचल नेत्रों के सामने तू उनको उस कदम्ब के फूल को डाल देना। जब तू ऐसा करेगी, तो ऐसा जब तू करेगी, जब उस कदम्ब के पुष्प को डाल देगी, तो ऐसे देना प्रकट दिखला नित्य आशंकिता हो, तो तू ऐसे जो है, तो इस प्रकार ये दिखला देगी कि मैं भी विरह के वशीभूत होकर कैसी होती विरहवश में नित्य रोमांचिता हूं। ये समझ लीजिए, देखो ये होता है क्या, एक कदम्ब का पुष्प जिसमें बहुत सारे फूल कांटों की तरह लगे हुए होते हैं, ठीक है, कांटों की तरह रोमांचित रोएं इसके खड़े हुए होते हैं, ठीक। तो वो कहती हैं कि तू धीरे से नीप का, नीप माने कदम्ब का पुष्प ले आना और प्यारे के चपल चंचल दृग माने नेत्र, चपल दृग मतलब चंचल नेत्रों के सामने डाल देना, ऐसे देना प्रकट दिखला, तो तू ऐसे प्रकट करके दिखला देगी नित्य आशंकिता हो, ऐसे तो दिखला देगी कि नित्य, अब यहां से अलग अर्थ है, नित्य आशंकिता हो यानी नित्य प्रति आशंकित होकर, शंकाग्रस्त होकर कैसी होती विरहवश मैं नित्य रोमांचिता हूं, ठीक उसी प्रकार मैं भी रोमांचित होकर के नित्य प्रति आशंकित वियोग के वश में होती रहती हूं, ये तू बता देगी। विरहवश में नित्य रोमांचिता हूं अर्थात उनके वियोग में मैं नित्य प्रति उसी कदम्ब के पुष्प की तरह जैसे वो रोमांचित है मैं भी वैसे ही रोमांचित होती हूं। बैठे नीचे जिस विटप के श्याम होवें उसी का, और जिस पेड़ के नीचे श्याम बैठे हों उसी का कोई पत्ता निकट उनके नेत्र के ले हिलाना, कोई एक पत्ता उनके नेत्र के निकट ला करके हिला देना, तो यों प्यारे को विदित करना चातुरी से दिखाना। तो इस प्रकार तू प्यारे को विदित करना अर्थात बता देना और चातुरी से दिखा देना, मेरे चिंता विजित चित्त का क्लांत हो कांप जाना। तो इस प्रकार तू पत्ते को जैसे हिलाएगी तो उनको पता चल जाएगा कि चिंता विजित, जिसको चिंता ने जीत लिया है। देखो चिंता विजित, इसका अर्थ समझो, चिंता विजित मीन्स जिसको चिंता ने जीत लिया है, ऐसा हृदय अर्थात चिंता ग्रसित हृदय। चित्त का क्लांत, क्लांत माने दुखी होकर के जैसे हृदय कांप जाता है मेरा, ठीक उसी पत्ते की तरह जब तू उस पत्ते को हिलाएगी चतुरता पूर्वक तो वो समझ जाएंगे कि मेरा भी हृदय क्लांत होकर के वैसे ही कांप जाता है। फिर है सूखी जाति मलिन लतिका जो धरा में पड़ी हो। अगर मलिन लतिका, सूखी जाति मलिन लतिका जो धरा में पड़ी हो, अगर सूखी हुई कोई लतिका, मुरझाई हुई लता धरा में पड़ी हो, अगर पृथ्वी पर पड़ी हो, तो पांवों के निकट उसको श्याम के ला गिराना। मलिन लतिका मतलब मुरझाई हुई लता, तो तू श्याम के सामने ला करके उसको गिरा देना। यों सीधे से प्रकट करना प्रीति से वंचिता हो, तो इस प्रकार सीधे से प्रकट कर देना कि प्रीति से वंचिता होकर, तुम्हारे प्रेम से वंचित होकर के मेरा होना अतिमलन और सूखते नित्य जाना। तो मेरा अत्यंत मलिन हो जाना, सूख करके मलिन हो जाना, नित्य प्रति सूख करके मलिन हो जाना, तू बता देना कि जैसे वो लता मलिन हो गई है, ऐसे राधा भी प्रतिदिन सूख कर मलिन होती जा रही हैं। कोई पत्ता नवल तरु का पीत जो हो रहा हो, अगर कोई पत्ता नवल तरु, नवीन तरु, नवीन तरु का कोई पत्ता, नए पेड़ का कोई पत्ता पीत माने पीला अगर हो रहा हो, तो प्यारे श्री कृष्ण के दृग युगल दोनों नेत्रों, दृग युगल दोनों नेत्रों के सामने ला उसे ही, उसको भी तू उनके नेत्रों के सामने ले आना और धीरे धीरे संभल रखना और उन्हें यूं बताना, उसको संभाल करके धीरे धीरे रख देना उनके समक्ष और उनको इस प्रकार बता देना कि पीला होना प्रबल दुख से प्रोषिता सा हमारा। तो जैसे एक प्रोषिता होती है, प्रोषिता मतलब प्रोषित पति का नायिका, और प्रोषित पति का नायिका वो होती है जिसका पति परदेश चला गया हो, उसको प्रोषिता कहते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार पीला होना प्रबल दुख से प्रोषिता सा हमारा, हमारा एक प्रोषित पति का नायिका सा पीला होना प्रबल दुख के कारण तू उनको बतला देना। हम्म, फिर क्या कहती, यों प्यारे को विदित करके सर्व मेरी व्यथाएं। इस प्रकार प्यारे को विदित करके मतलब बता करके, जना करके मेरी सारी व्यथाएं धीरे धीरे वहन करके पांव की धूल लाना। अब तू धीरे धीरे वहन करके पांव की धूल लाना, तो तू वहां से थोड़ी सी धूल वहन करके मतलब ढो करके उनके चरणों की धूल ले आना। थोड़ी सी भी चरण रज जो ला न देगी हमें तू, अगर तू मुझको थोड़ी सी चरण धूल उनकी नहीं ला कर देगी, ठीक है, तो कैसे, हाँ कैसे, हाँ कैसे तो व्यथित चित्त का बोध मैं दे सकूंगी। तो हाय मैं अपने व्यथित चित्त को बोध मैं दे सकूंगी, अर्थात समझा सकूं, बोध देना समझाना, तो मैं अपने हृदय को कैसे समझा सकूंगी, हाय मैं अपने हृदय को कैसे समझा सकूंगी, क्योंकि तुझे सबूत तो लेकर आना है भाई, जो डाकिया होता है वो मोहर लगवा के आना है, ठीक है। जैसे वो एक संदेशे आते हैं गाना है ना, तो वो कहते हैं वहीं थोड़ी दूर है घर मेरा, मेरे घर में है एक बूढ़ी माँ, मेरी माँ के चरणों को चूम के, ऐसे करके, तो वही बिल्कुल वही यहाँ पर भी दृश्य दिखाई देता है। कहते हैं कि जो तुम जाना और भगवान श्री कृष्ण के चरणों की धूल थोड़ी, थोड़ी सी धो, धो कर ले आना, तो अपने कम से कम मैं चित्त को समझा सकूंगी कि हाँ मैंने भगवान श्री कृष्ण के इसी के माध्यम से दर्शन कर लिए। फिर लास्ट में कहते हैं कि पूरी होवे न यदि तुझसे अन्य हम बातें हमारी, तो तू मेरी विनय इतनी मान ले और चली जा। कहती हैं अगर पूरी होवे न यदि तुझसे अन्य बातें हमारी, अगर ये सारी बातें तुझको मंजूर नहीं है, अगर तू ये सब सारी बातें नहीं कर सकती है, तो एक चीज तू समझ लेना, तो तू मेरी विनय इतनी मान ले और चली जा। तो हमारी इतनी विनती है मान ले, और यहाँ से तू वहां तक चली जा और छू के प्यारे कमल पग को, प्यारे श्री कृष्ण के चरण कमलों को छू लेना, पग को प्यार के साथ और चली आना, जी जाऊंगी हृदय तल में। तो छू के तू कुछ ना कर लेना, तो मतलब पूरी होवे ना, अगर तुझसे मेरी सारी शर्तें मंजूर न हो तो इतनी मेरी विनय सुन ले, इतनी मेरी विनती सुन ले और मान ले और चली जा। और तू केवल छू के प्यारे कमल पकोन, प्यारे श्री कृष्ण के चरण कमलों को छू लेना और प्यार के साथ चली आना। और जी जाऊंगी हृदय तल में मैं तुझी को लगा के, मैं तुझी को अपने हृदय से स्पर्श करा लूंगी, लगा लूंगी और मैं जी जाऊंगी, बस। और तुझे कुछ नहीं करना है, तुझे सारी सरलता है, तुझे मैंने सारे सरल मार्ग समझा दिए हैं। अगर ये तू सब कुछ ना कर पाना तो बस इतना सा कार्य कर लेना कि तू चली जाना, उनके चरणों को स्पर्श कर लेना और मुझे आकर के तू स्पर्श कर लेना, मैं समझूंगी कि मेरा उनसे मिलन हो गया। ओके, चलिए अब इसके अभ्यास देख लेते हैं।
तो बच्चों अब बचे हैं इसके अभ्यास प्रश्न। तो आज का वीडियो बहुत लंबा हो चुका है, आज आप इतना ही पढ़िए। मैं अभ्यास प्रश्नों को अगले पार्ट में यानी कि कल बिल्कुल इसी वक्त आपके साथ लेकर के हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार और सभी लोग शेयर कर दीजिए। सबको जय हिंद, वंदे मातरम। सबको बहुत बहुत धन्यवाद है हमसे जुड़ने के लिए। एक बार ले लाइक कर दीजिए और एक बार शेयर कर दीजिए इसको, और नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और भैया ऐसा कीजिए, थोड़ा सा हिंदी का विस्तार कीजिए, सभी लोग हिंदी को एक बड़े स्तर तक ले जाइए। तो कल यानी कि टुमारो मैं कल आपके लिए लेकर उपस्थित होऊंगा सारे अभ्यास प्रश्न। तो अभ्यास प्रश्न बिल्कुल मत करना भूलना। ये सारे आपके पद्यांश हैं, ठीक है। इन पद्यांशों को फिर से मैं हल करूंगा। इतने दिन मैंने आपको केवल ये समझाया है, आज के वीडियो में केवल मैंने ये समझाया है कि इसका व्याख्या क्या है, इसका अर्थ क्या है। थोड़ी सी चीज़ और बता देता हूं मैं कि इसमें जो आपकी शब्द शक्ति है, क्या क्या शब्द शक्तियां हैं इसमें। शब्द शक्ति अभिधा और लक्षणा है। भाषा खड़ी बोली है, ठीक है। भाषा क्या है? खड़ी बोली है। और गुण माधुर्य और प्रसाद गुण है। गुण कौन सा है? माधुर्य और प्रसाद। और जो इसका जो छंद है मंदाक्रांता छंद है। रस पूरे में वियोग श्रृंगार है, ठीक है, वियोग श्रृंगार है। चलिए समझ में आपको आ गया होगा। तो बाकी की चीजें स्पष्ट करेंगे हम पद्यांशों के अभ्यास प्रश्नों के साथ, ठीक है। तब तक के लिए नमस्कार।